जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे देवगुरु बृहस्पति, जो कि देवताओं के गुरु माने जाते हैं और अप्रैल माह में 22 अप्रैल को सुबह तीन बजकर तैतीस मिनट पर अपनी स्वराशि मीन से निकलकर अपने मित्र राशि मेष में प्रवेश करेंगे। तो ऐसे में देवगुरु बृहस्पति का यह राशि परिवर्तन धनु राशि के लोगों को किस तरह से प्रभावित करेगा, इस दौरान आपके व्यापार, व्यवसाय, नौकरी, शिक्षा, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन को कैसे प्रभावित करेगा, जानेंगे सभी बातों के बारे में। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। दोस्तों यहां गुरु अपनी स्वयं की राशि मीन से निकलकर अपनी मित्र राशि मेष में प्रवेश करेंगे और जब देवगुरु बृहस्पति मेष राशि से मेष राशि में प्रवेश करेंगे तो वह अस्त अवस्था में होंगे, क्योंकि 28 मार्च से बृहस्पति मीन राशि में अस्त अवस्था में आ जाएंगे और 27 अप्रैल को सुबह दो बजकर सात मिनट पर अस्त अवस्था से उदय हो जाएंगे। तो जब बृहस्पति गोचर करेंगे मेष राशि में तो वहां पहले से ही राहु उपस्थित है, जिसके साथ युति करेंगे और इन दोनों की यह युति गुरु चंडाल दोष का निर्माण करेगी, जिसका प्रभाव सभी राशियों पर दिखाई देगा। देवगुरु बृहस्पति का राशि परिवर्तन बहुत महत्वपूर्ण प्रभाव देने वाला माना जाता है, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि अमृत के समान होती है। यह जिन भावों पर अपनी दृष्टि डालते हैं उनकी वृद्धि करते हैं। वैसे भी यह एक वृद्धि कारक ग्रह है। देवगुरु बृहस्पति का गोचर आपकी राशि से पंचम भाव में होगा और गुरु ही धनु राशि के स्वामी ग्रह हैं, तो ऐसे में गुरु का यह गोचर आपके लिए विशेष फलदायी साबित होगा। लेकिन गुरु की राहु के साथ युति यहां सभी को किसी न किसी रूप में प्रभावित करेगी और गुरु का यह गोचर एक प्रकार से पितृदोष का निर्माण भी करेगा। और यदि आपकी कुंडली में पहले से ही पितृदोष विद्यमान है तो इस दौरान कुछ समस्याएं आपके सामने आ सकती हैं, इसलिए इस दौरान पितृदोष को शांत करा लेना अत्यंत आवश्यक होगा, नहीं तो चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा। संतान को लेकर चिंतित हो सकते हैं। आर्थिक समस्याएं धीरे-धीरे दूर होने लगेंगी। आपके पास धन प्राप्ति के रास्ते खुलेंगे, लेकिन पारिवारिक जीवन में कमी देखने को मिलेगी।
कई बार रिश्तों के बिखराव की स्थिति भी बन सकती है, तो ऐसे में अपनी वाणी पर संयम रखना होगा। यदि आप विद्यार्थी हैं तो आपकी एकाग्रता भंग हो सकती है, पढ़ाई में मन नहीं लगेगा, शिक्षा संबंधित समस्याओं से आपको जूझना पड़ेगा। लेकिन एक अच्छी बात यह होगी कि आपको भाग्य का पूरा सहयोग मिलेगा, जिससे बिगड़ते हुए काम भी बनते नजर आएंगे और आपका मनोबल भी धीरे धीरे ऊंचा होगा। आपको अपने कुल देवी देवताओं की पूजा करने से अच्छे लाभ के योग बनेंगे। यदि आप धार्मिक मार्ग अपनाएंगे तो बहुत अच्छा फायदा होगा, आपकी समस्याएं भी अपने आप दूर होने लगेंगी। नौकरी में बदलाव की संभावना बनेगी और इस गोचर की शुरुआत में आपको अपनी नौकरी में परिवर्तन देखने को मिलेगा। आपको अपने काम में तरक्की देखने को मिलेगी, आत्मविश्वास भी बढ़ेगा और सुख समृद्धि में भी बढ़ोतरी होगी। और यहां पांचवें घर में गुरु विराजमान है। पांचवें घर में गुरु और सूर्य का संयुक्त प्रभाव पड़ता है और यहां सूर्य भी गुरु के साथ युति किए हुए हैं और सूर्य अपनी उच्च राशि में विराजमान है। तो ऐसे में आपके अंदर ऊर्जा का स्तर अच्छा होगा। आप अपने कार्य में, व्यापार में, व्यवसाय में पूरी लगन के साथ कार्य करेंगे और यहां स्थित गुरु और सूर्य की दृष्टि आपके लाभ भाव पर होगी। तो ऐसे में मित्रों का पूरा सहयोग मिलेगा, आपको लाभ के अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। एक से अधिक माध्यमों से धन प्राप्ति के योग बनेंगे, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। यह समय छात्रों के लिए विशेष फलदायी होगा, क्योंकि इस दौरान आपके ज्ञान में वृद्धि होगी और वैसे भी गुरु को ज्ञान और धन का कारक कहा जाता है। तो ऐसे में आप न्यायशील होंगे, आपकी वाणी मधुर होगी और आपकी वाणी प्रभावशाली होगी, जिससे समाज में आपकी एक अच्छी पहचान बनेगी, लोग आपकी प्रशंसा करेंगे। इस दौरान ऐसा कोई कार्य करेंगे जो पिछले काफी समय से रुका हुआ था, जिससे आपको अच्छा फायदा होगा। आपका संचार कौशल यानी बोलने की जो कला है वो बहुत अच्छी होगी। इस राशि के जो लोग खेलों से संबंधित कंपटीशन या अन्य कोई कार्य करते हैं, उन्हें इस दौरान अच्छा परिणाम प्राप्त होगा, कोई धन लाभ भी होगा। लेकिन यहां गुरु और राहु का चंडाल दोष आपको किसी कानूनी मामले में प्रभावित कर सकता है, तो ऐसे में लड़ाई झगड़ों से, बहस से दूर रहेंगे तो ज्यादा अच्छा होगा। इस दौरान कई बार आप आलसी हो सकते हैं, काम में मन नहीं लगेगा या आपको अपनी मेहनत के अनुरूप परिणाम ना मिलने पर आप परेशान हो सकते हैं। तो ऐसे में धैर्य रखें और साहस से काम लें, क्योंकि एक ग्रह के अलावा अन्य ग्रहों का प्रभाव भी व्यक्ति पर दिखाई देता है। यहाँ गुरु चंडाल दोष से प्रभावित होकर आपके स्वास्थ्य पर प्रभाव पड़ेगा, साथ ही आपके खर्चे भी बढ़ेंगे, लेकिन अन्य ग्रहों की दृष्टि से सब कुछ सामान्य रहेगा, क्योंकि यहाँ शनि आपके तृतीय भाव में विराजमान है, जिनकी दृष्टि आपके भाग्य भाव पर है, तो ऐसे में भाग्य का पूरा पूरा साथ मिलेगा। गुरुजनों का, पिता का, बड़े भाई बहनों का भी पूर्ण सपोर्ट आपको होगा। धर्म कर्म के कार्यों में आपकी सहभागिता होगी और भाग्य के सहयोग से आप अपने कार्य क्षेत्र में अच्छी प्रसिद्धि प्राप्त करेंगे, अच्छा लाभ अर्जित करने में भी सक्षम होंगे। इस दौरान किसी धार्मिक यात्रा पर जाने के योग बनेंगे, आपके पराक्रम में वृद्धि होगी और साथ ही सूर्य की कृपा दृष्टि आप पर बनी रहेगी। इस दौरान आपको अपनी संतान की ओर से भी कोई शुभ समाचार प्राप्त होगा। इस दौरान आपको अपनी संतान पर गर्व होगा और जो लोग उच्च शिक्षा की तैयारी कर रहे हैं या अन्य किसी कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, उन्हें भी अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे। साथ ही अचानक धन लाभ मिलने के भी योग बनेंगे। समाज में एक अच्छी पहचान बनेगी, मान सम्मान बढ़ेगा। गुरु की दृष्टि लाभ भाव पर होगी और गुरु की दृष्टि जिस भाव पर होती है उस भाव से अमृत के समान फल प्राप्त होते हैं। तो यहाँ गुरु की दृष्टि आपके लिए चमत्कार साबित होगी और आपकी आय में अच्छी वृद्धि होगी। मित्रों का भी पूर्ण सहयोग मिलेगा। तो कुल मिलाकर गुरु का यह गोचर आपके लिए सकारात्मक साबित होगा। दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को लाइक, शेयर।